Hello friends, welcome to my YouTube channel. Today हम डिस्कशन Z star Z effective किस तरह से निकालते हैं, इसके पहले वाला बेसिक पूरा क्लियर करती है, ठीक है। और इस वीडियो में देखेंगे किस तरह से आप निकाल सकते हैं पूरा जेड स्टार या जेड इफेक्टिव, ठीक है। तो इस वीडियो में पूरा क्लियर कर देंगे, ठीक है। और इस ये बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर I I T के लिए, ठीक। तो देखिए how to find Z star या जेड इफेक्टिव किस तरह से निकालेंगे, जो कि हम कौन सा रूल चलेंगे, एस लैडर रूल जैसे बोलते हैं। देखिए इसको निकालने के लिए पहले बता देते हैं, जैसे न्यूक्लियस है, ठीक है। अब ये न्यूक्लियस है और इसका outer most electron, A भी outer most shell electron, A भी आउटर मोस्ट शेल इलेक्ट्रॉन, इस तरह से बढ़ रहा है। मान लीजिए और ले लीजिए जितना मन है, ठीक है। उसके अनुसार से आउटर मोस्ट ऑर्बिटल सेल बढ़ रहा है, ठीक है। अब यहाँ से जैसे इसका काउंटिंग क्या होता है कि जैसे ई एन है तो इसका अंदर एन माइनस वन होता है, फिर एन माइनस टू होता है, एन माइनस थ्री होता है। जैसे कि अभी एग्जाम्पल लेंगे आपको पूरा प्रूफ पता चल जाएगा। तो यहाँ से n n minus one, n minus two, n minus three dot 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 जाके वहाँ जहाँ तक जाना मर्जी है वहां तक जाता है, ठीक है। अब यहाँ से n n minus one, n minus two, n minus three इस तरह से जा रहा है। अब यहाँ से हम इसको जेड स्टार निकालने के लिए तो हम ट्रिक बता चुके हैं, जेड स्टार के निकालने के लिए फार्मूला की जेड माइनस सिग्मा होता है किसी भी आइटम का निकालना। लेकिन पहले हमको पता नहीं है सिग्मा क्या है, जेड तो हमको पता है कि जेड एटॉमिक नंबर है, जिसका निकालना उसका एटॉमिक नंबर लेके सब्ट्रैक्ट क्या कर देंगे सिग्मा, जिसे सिग्मा को क्या बोलते हैं, एस्कैरिंग एस्कैरिंग इफेक्ट बोलते हैं, एस्कैरिंग कांस्टेंट, दोनों में से जो माने वो बोलिए, एस्कैरिंग इफेक्ट या एस्कैरिंग कांस्टेंट। तो इसको हमको सिग्मा को हमको क्या करना है, निकालना है, ठीक है, किसका, किसी भी एटम जेड का। तो देखिए कैसे निकालेंगे। जैसे इसका फर्स्ट कंडीशन क्या है कि एन एस या एन पी रहे, दोनों में कोई रहे, तो एन एस, एस मतलब एस सेल, पी मतलब पी ऑर्बिटल सेल, एन क्या है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होता है, जो कि एन का वैल्यू वो अभी पता चल जाएगा जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे पूरा क्लियर हो जाएगा। तो एन एस या एन पी जब भी रहे तो इसका जो सिग्मा होता ले, इसका लेंगे वैल्यू हुआ जीरो पॉइंट थ्री फाइव लेंगे, क्लियर है। उसी तरह से जब अगर एन माइनस वन सेल में चल जाए इलेक्ट्रॉन, यानी कि एन एस एन पी मतलब ये आउटर वाला है, ठीक है। और अगर एन माइनस वन सेल में चल जाए मतलब ए वाला सेल में चल जाए, मतलब इसके जस्ट अंदर एक इलेक्ट्रॉन, तो जैसे अंदर एक थोड़ा चल गया तो इसके लिए कौन कौन सा होता है, एस पी डी के लिए होता है, जो कि जीरो पॉइंट एट फाइव लेंगे, क्लियर है। अब उसके लास्ट है सिर्फ कि एन माइनस टू अब जाइए या एन माइनस थ्री जाइए या एन माइनस फोर जाइए, डॉट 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 करके आप जहां मर्जी है वहां जाइए, ठीक है। जबकि इसमें कौन कौन सा सेल रहेगा, एस पी डी एफ, तीनों चारों सेल रहेगा, क्योंकि चार ही होता है एस पी डी एफ। तो इसमें से कौन सा हम वैल्यू लेंगे, डायरेक्टली वन वैल्यू कर देंगे। अब देखिए इसमें क्या क्या लिखा है आपको शायद पता ना चला, अभी पता चल जाएगा। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे एग्जाम्पल में हम क्या लेंगे, हाइड्रोजन लेते हैं। हाइड्रोजन का सबसे मिनिमम इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज होता है, आपको पता होना चाहिए।
अब देखिए हाइड्रोजन का वन होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए। इसको निकालने के लिए आपको electronic configuration must be important है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर नहीं पता है तो पता चल जाएगा इस वीडियो में। तो देखिए हाइड्रोजन का वन एस वन होगा। अब यहाँ से एस सेल में वो एक इलेक्ट्रॉन है, तो इसमें किसी भी सिग्मा को हमको निकालना है, क्योंकि जेड स्टार तो जेड माइनस सिग्मा होता है। तो जेड स्टार निकालने के लिए इसका जेड कितना है, वन है, क्योंकि जेड क्या आते है, एटॉमिक नंबर होता है, तो एटॉमिक नंबर इसका वन है हाइड्रोजन का, माइनस सिग्मा। तो सिग्मा हमको इधर बाहर रब कर देते हैं सिग्मा निकालने के लिए। तो एन एस के लिए सिग्मा क्या होता है, जीरो पॉइंट थ्री फाइव। लेकिन जब भी एस सेल में जो भी इलेक्ट्रॉन एक रहता वह इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन में रिपल्सन होता है, आपको बताओ। तो सिग्मा क्या बोले थे कि नेक्स्ट, इसके नेक्स्ट वाले वीडियो में कि देखिए क्या होता है सिग्मा, जैसे कि न्यूक्लियस है और यहाँ से इस तरह से इलेक्ट्रॉन यहाँ भी है और यहाँ भी इलेक्ट्रॉन है, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन में रिपल्सन होता है, पता ही है। तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन में जब रिपल्सन होगा तो एक ही इलेक्ट्रॉन अकेले थोड़ी रिपल्सन करेगा, इसके लिए एक इलेक्ट्रॉन और चाहिए, तो तभी दोनों इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, रिपल्सन करेगा। इसलिए इलेक्ट्रॉन एक क्या होता है, हट जाता है, रिमूव हो जाता है, उस उसके साथ रिपल्सन करने चला जाता है, ठीक है। तो जो बच गया कितना इसके साथ बच गया मेरा वन एस जीरो, जो कि सिग्मा यहाँ पर क्या हो जाएगा मेरा जीरो इंटू क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट थ्री फाइव, तो जीरो पॉइंट थ्री फाइव, तो जीरो में कुछ भी मल्टीप्लाई करिएगा जीरो आएगा, तो zero minus one minus zero बराबर वन, यानी जेड स्टार ऑफ हाइड्रोजन का कितना हो गया वन। अब देखिए नेक्स्ट क्या है मेरा हीलियम है, ठीक है। अब देखिए हीलियम का कितना होता है एटॉमिक नंबर मेरा टू होता है, तो अब यहाँ से डायरेक्ट क्या करिएगा वन एस टू, सिंपल है, ठीक है। तो क्योंकि एस में टू ऑर्बिटल पूरा फुल हो गया। अब यहाँ से जेड जेड स्टार निकालने के लिए सॉरी टू माइनस क्या करेंगे सिग्मा करेंगे, तो सिग्मा इसका निकालिए, तो इसका फिर क्या बोले कि एक इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं रिपल्सन करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन निकाल देते हैं, यानी कि यहाँ सिंपल क्या हो जाएगा वन एस वन हो जाएगा। तो वन एस वन बना, यानी सिग्मा निकालने के लिए क्या हो गया one into zero point three करेंगे। इसमें देखिए एक्सेप्शनली है फॉर हीलियम के लिए, ओनली एक एक्सेप्शनली है, आगे और मिलेगा भी, आगे मिलेगा जो कि क्रोमियम और कॉपर उस समय मिलता है, जो कि वह इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में सिर्फ एक्सेप्शनल मिलता है। अभी हम पूरा क्लियर कर देंगे, आपको पूरा डाउट खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो वह कोई एक्सेप्शनल नहीं है, सिर्फ हीलियम के लिए हम सिर्फ जीरो पॉइंट थ्री लेंगे, ठीक है, सिर्फ ओनली हीलियम के लिए। अब यहाँ से जीरो पॉइंट थ्री करेंगे तो इसका डायरेक्ट यहाँ से क्या जाएगा वन पॉइंट सेवन हो जाएगा Z star effective nuclear charge of helium का, क्लियर है। तो देखिए इस तरह से इसका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज निकाल दिए। जैसे कि और अभी हम एग्जांपल लेते हैं, उसके बाद पूरा बोर्ड साफ करके पूरा बढ़िया से डिटेल में कर देंगे, ठीक है। जैसे कि अभी और इसका एस पी का एग्जाम्पल लेके बताता हूँ। जैसे कि मान लीजिए हीलियम तक चल गया, लिथियम का ले लेते हैं, लिथियम का थ्री है, तो इसका क्या होता है one S two two S one होता है, क्लियर। अब यहाँ से आप क्या करिएगा कि ये मेरा अब यहाँ से दिमाग लगा ले, क्योंकि अभी तो हम वन एन के लिए वैल्यू वन सेल में ही चले थे। अब यहाँ से देखिए एन का वैल्यू यहाँ पर क्या आ गया मेरा टू, क्योंकि आउटर ऑर्बिटल में एन से स्टार्ट होता है, तो एन ये मेरा यहाँ पर क्या है मेरा, ये मेरा प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, जो कि एन ये है, तो इसका वैल्यू क्या है एन माइनस वन है। आप देख सकते हैं एन का वैल्यू अगर टू रखिएगा तो टू माइनस वन वन आ रहा है, इसलिए आउटर ऑर्बिटल से सबसे आउटर मोस्ट ऑर्बिटल सेल से एन स्टार्ट होता है, उसके बाद n minus one n minus two चलते चलता है, क्लियर। तो उसी तरह से यहाँ से एन होता है। अब यहाँ से देखिए एन हो गया, पता चल गया। अब यहाँ से एन हो गया, ये एन माइनस वन हो गया। अब दोनों का वैल्यू अलग अलग होगा, तो इसके लिए क्या होगा zero point three five, n minus one के लिए वैल्यू क्या होगा zero point eight five, clear है। तो यहाँ से देखिए वैल्यू रखेंगे तो ये पहले क्या बताया एक इलेक्ट्रॉन तो रिमूवल होगा, तो इसके लिए तो टू एस जीरो हो गया, तो सिग्मा आप निकालिए इसका, तो zero into zero point three five, क्योंकि एन के लिए क्या मेरा एन के लिए जीरो पॉइंट थ्री फाइव, तो यहाँ से इसका वैल्यू तो जीरो आ गया सिग्मा, तो सिग्मा जीरो आ गया, तो इसका ई सिग्मा इसका जीरो आया, लेकिन इसका सिग्मा जीरो आया तो पूरा एक में एडिशन करके निकालते हैं, इस तरह अलग अलग क्या निकालते हैं क्या, तो देखिए सिग्मा पूरा निकालने के लिए क्या करते हैं zero into zero point three five, इसके लिए तो निकल गया। अब इसके लिए निकालेंगे तो इसमें कितना इलेक्ट्रॉन है दो, इसमें नहीं सब्ट्रैक्ट करना, सिर्फ इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन करने के लिए लास्ट ऑर्बिट सेल वाला इलेक्ट्रॉन को करने हैं, ठीक है। प्लस वन टू इलेक्ट्रॉन है और एन माइनस वन है, एन माइनस वन के लिए क्या करते हैं जीरो पॉइंट एट फाइव, तो जीरो पॉइंट एट फाइव कर दीजिए आप, तो यहाँ से जीरो प्लस क्या हो जाएगा पाँच दो दस वन पॉइंट सेवन हो जाएगा, क्लियर है। और यहाँ सिग्मा वन पॉइंट सेवन हो गया, तो जेड स्टार निकालने के लिए क्या होता है जेड माइनस सिग्मा, जेड इसका वैल्यू कितना लिथियम का थ्री माइनस सिग्मा का वैल्यू कितना वन पॉइंट सेवन, यानी वन पॉइंट थ्री इसका आंसर हो जाएगा लिथियम का, देख सकते हो, क्लियर। जैसे और अभी समझाते हैं पूरा आपको क्लियर कर दिया, और यहाँ ले लेते हैं जैसे खाली स्थान है। अब देखिए यहाँ से लिथियम हो गया, देखिए बेरिलियम का निकाल लेते हैं, बेरिलियम का कितना होता है फोर होता है, एटॉमिक नंबर फोर होता है। अभी इसका निकालने के लिए क्या इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो आपको आना ही चाहिए। अब देखिए चार हो गया, अब इसका फिर यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन रिमूव करेंगे तो टू एस वन होगा। अब यहाँ से हम सिग्मा डायरेक्ट निकालेंगे तो सिग्मा निकालने के लिए टू एक इलेक्ट्रॉन है, यानी एन है, ये क्या है मेरा एन माइनस वन है, ए एन है तो ए एन माइनस वन है, तो इसके लिए तो एन के वैल्यू के लिए कितना है one into zero point three five और प्लस टू इंटू क्या है वन पॉइंट सेवन है, तो इसी तरह से इसका वैल्यू क्या आ जाएगा zero point three five plus यहाँ से थ्री पॉइंट फोर हो जाएगा, sorry zero point eight five होगा, I am sorry यहाँ जीरो पॉइंट एट फाइव होगा, तो जीरो पॉइंट एट फाइव तो यहाँ से क्या आ जाएगा वन पॉइंट सेवन, तो जो कि सिग्मा का वैल्यू कितना आ जाएगा यहाँ पर, तो सिग्मा का वैल्यू देख सकते हैं फाइव पॉइंट यहाँ से सात दस टू पॉइंट जीरो आ जाएगा, ठीक है, टू पॉइंट zero five, two point zero five आएगा, देख सकते हैं, ठीक है। तो फाइव दस टू पॉइंट जीरो फाइव आ गया। अब यहाँ से टू पॉइंट जीरो फाइव आया तो इसका जेड स्टार निकालेंगे। जेड स्टार निकालने के लिए क्या होगा, four minus two point zero five जो कि वन पॉइंट नाइन फाइव आ जाएगा, क्लियर, देख सकते हैं। तो यहाँ से सिर्फ इसको निकालना पूरा आपको क्लियर पता चल गया होगा। अब इसमें चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देख लेते हैं और निकाल लेते हैं मैग्नीशियम का मान लीजिए, तो मैग्नीशियम कितना होता है, ट्वेल्व होता है एटॉमिक नंबर। अब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालेंगे, one s two two s two two p six two p six हो जाएगा यहाँ पर, एंड फिर यहाँ से क्या हो जाएगा थ्री एस टू, तो यहाँ देख सकते हैं दस और दो बारह, ठीक है। अब यहाँ से देखिए एन थ्री है, यहाँ टू है, टू है, ए वन है, तो एक से ये अलग है और ये अलग है, यानी कि ए एन हो गया, तो ये क्या हो गया एन माइनस वन हो गया, तो ए एन माइनस टू हो गया, क्योंकि एन थ्री धरेंगे तो थ्री माइनस वन टू और three minus two one, clear. अब यहाँ से देखिए एन में एन के लिए क्या होता है zero point three five, n minus one के लिए जीरो पॉइंट एट फाइव और इसके लिए तो वन ही होता है, फिर एन माइनस थ्री भी रहे तो वन, सब इधर वन, सिर्फ यहाँ दो का वैल्यू रखना है। अब यहाँ से देखिए कैसे सिग्मा निकालेंगे, तो इसको लिए क्या करते हैं थ्री एस वन होगा, तो सिग्मा निकालने के लिए क्या करेंगे one into zero point three five plus, उसके बाद इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है छह दो आठ, तो आठ into zero point eight five plus कितना है मेरे पास टू इलेक्ट्रॉन, तो टू इंटू वन, तो यहाँ देख सकते हैं जीरो पॉइंट थ्री फाइव और यहाँ पर कितना होता है चालीस चौसठ आठ सिक्स पॉइंट एट हो जाएगा एंड टू, तो यहाँ से देख सकते हैं five eleven point eight nine point one five आएगा, ठीक है। अब यहाँ से जेड स्टार निकालना मेरे को, तो जेड स्टार या जेड, तो जेड माइनस सिग्मा, जेड का वैल्यू कितना है मेरे पास ट्वेल्व माइनस कितना है नाइन पॉइंट वन फाइव, तो यहाँ सब्ट्रैक्ट करके देख लीजिएगा टू पॉइंट नाइन फाइव आएगा अप्रोक्स, या वही आएगा, ठीक है, टू पॉइंट एट फाइव आएगा, sorry eight five, clear, two point eight five आएगा। अब यहाँ से इधर इधर हो गया कहानी। अब और देख लेते हैं, मान लीजिए कैल्शियम देख लीजिए ट्वेंटी, ठीक है, कैल्शियम ट्वेंटी, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकाल लीजिए फर्स्टली, ठीक है। तो यहाँ से दस हो गया और दस छः अठारह और फोर एस टू। आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आएगा तो इजीली सब बना लीजिएगा कोई भी क्वेश्चन का, ठीक है। तो यहाँ देखिए एक अलग हो गया एन फोर, ए अलग है, ए अलग है, ए अलग है, यानी कि ए एन हो गया, उसके बाद ए एन माइनस वन हो गया, एन माइनस टू हो गया, एन माइनस थ्री हो गया, ठीक है। एन का वैल्यू फोर है तो इसके लिए एन के लिए क्या होता है जीरो पॉइंट थ्री फाइव और इसके लिए क्या होगा जीरो पॉइंट एट फाइव, उसके बाद तो सारा वैल्यू वन होगा। उसके बाद यहाँ से सिग्मा हम क्या लिखें कि सिग्मा हम क्या करेंगे कि सिग्मा निकालने के लिए इसका एक इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर एस वन होगा, क्लियर। तो यहाँ से one into zero point three five plus zero point eight five into कितना करेंगे छः दो आठ इलेक्ट्रॉन प्लस यहाँ पर कितना क्या one into eight plus two into one, ठीक है। तो यहाँ से जीरो पॉइंट थ्री फाइव आ गया और सिक्स पॉइंट एट आ गया और ये आठ दो दस सोलह कर देते हैं, आप कर लीजिएगा आप, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ जाएगा सत्रह पॉइंट वन फाइव आएगा। क्लियर है, सत्रह पॉइंट वन फाइव आएगा। अब यहाँ से जेड स्टार या जेड इफेक्टिव निकालने के लिए कितना में twenty minus seventeen one point one five घटा देंगे तो यहाँ से मिल जाएगा टू पॉइंट एट फाइव। ठीक है, अब कर लीजिएगा। तो देखिए किसी का भी आप निकालना इजी। अब डी ब्लॉक का निकाल लेते हैं, आपको पूरा क्लियर कर देते हैं। डी ब्लॉक का निकाल लेते हैं, जैसे कि स्कैंडियम है ट्वेंटी वन, ठीक है। अब यहाँ से इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको आना चाहिए, three S two three P six three D फिर फोर एस टू, यहाँ से कितना हो गया दस बीस और एक इक्कीस। क्लियर, ट्वेंटी वन होता है स्कैंडियम। अब यहाँ से क्या है, ए अलग है, ए अलग है और ए सेम है और ए अलग है। ठीक है, यानी कि एन है, एन माइनस वन है, एन माइनस टू है, एन माइनस थ्री है। तो इसे जल्दी से हम निकाल लेते हैं सिग्मा इसका। ठीक है, सिग्मा निकालने के लिए एक इलेक्ट्रॉन कर देते हैं इसको, तो फोर एस वन होगा, तो फोर एस वन होगा तो वन के लिए क्या होता है मेरा जीरो, फोर एन एस के लिए जीरो पॉइंट थ्री फाइव होता है, प्लस यहाँ पर क्या हो गया मेरे पास एट और नाइन इलेक्ट्रॉन है टोटल, तो नाइन इंटू क्या होगा जीरो पॉइंट एट फाइव और प्लस डायरेक्ट इधर सबको वन कर देते हैं क्योंकि E B one E B one ही होता है, तो एट और दो कितना हो गया एट दो टेन। ठीक है, और यहाँ जीरो पॉइंट थ्री फाइव और नौ पचे पैंतालीस चार और बहत्तर सेवन पॉइंट सिक्स हो जाएगा। ठीक है, और टेन सेवनटीन कर देते हैं, फिर नाइन यानी कि यहाँ से एटीन आ जाएगा I think. तो यहाँ से जेड स्टार कितना आ जाएगा मेरे पास, Z star twenty one minus eighteen हो जाएगा यानी थ्री आ जाएगा। क्लियर। टिटेनियम का देखते निकालते हैं, देखिए टिटेनियम कितना था ट्वेंटी टू। ठीक है, अब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकाल लीजिए, one S two two S two two P six three S two और three P six three D two four S two. Clear. अब यहाँ से क्या हो जाएगा मेरा ए एन हो जाएगा अलग, उसके बाद एक कितना हो जाएगा मेरा यहाँ से एन माइनस वन, उसके बाद N minus two, N minus three. Clear. अब यहाँ से क्या करेंगे, ए मेरा एन है, अब यहाँ से इसमें क्या हो जाएगा फोर एस वन हो जाएगा, तो सिग्मा निकाल लेंगे। सिग्मा निकालने के लिए क्या करेंगे हम यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन निकला वन, तो यहाँ से one into zero point three five plus इसमें कितना हो गया छः दो आठ दो दस, ten into zero point eight five plus इसमें कितना हो गया छः दो आठ और प्लस टू टेन है। Clear. Zero point three five plus यहाँ से कितना हो गया एटीन पॉइंट एट फाइव और प्लस टेन। क्लियर। अब यहाँ से देखिए क्या हो गया कि यहाँ पर मेरा इसका वैल्यू अगर ऐड करें तो यहाँ से मेरा कितना हो जाएगा, सॉरी एट पॉइंट फाइव होगा, I am so sorry eight point five होगा, टेन इंटू मल्टीप्लाई होगा तो। अब यहाँ से कितना हो गया अठारह पॉइंट एट फाइव। अब यहाँ से सिग्मा का वैल्यू मेरा इतना आया, तो बताइए जेड स्टार का वैल्यू कितना आ जाएगा, जेड माइनस सिग्मा यानी कि बाईस माइनस अठारह पॉइंट फाइव, तो इसका वैल्यू जो आएगा वो आप कितना आ जाएगा अठारह पॉइंट फाइव तो आया यानी कि फाइव पॉइंट थ्री आ जाएगा, थ्री पॉइंट फाइव आएगा। ठीक है, पाँच दस ग्यारह पाँच, ठीक है, तो ये थ्री पॉइंट फाइव आएगा। उसी तरह से देखिए कॉपर क्रोमियम देखिए ट्वेंटी फोर का, क्रोमियम का one S two, two S two, two P six, P three S two, three P six, three D कितना है क्रोमियम। तो क्रोमियम के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मेरा क्या होता है, एक्सेप्शनली होता है, तो three D five four S one होना चाहिए था, three D four four S one, लेकिन three D five four S one, बस एन हो गया, फिर एन माइनस वन हो गया, फिर इधर एन माइनस टू हो गया, एन माइनस थ्री हो गया। अब यहाँ से सिग्मा इसका निकालेंगे, तो सिग्मा निकालने के लिए भी क्या होता है कि वन इंटू सॉरी तो फोर एस जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या हो गया इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन बना दिया, zero into zero point three five plus कितना हो गया एक छः दो आठ पाँच तेरह into zero point eight five plus यहाँ से टेन हो जाएगा, देख सकते हैं इधर, ठीक है, इधर टेन हो गया। अभी इसको यहाँ कर दीजिए एटीन पॉइंट थर्टीन को मल्टीप्लाई करिए, पंद्रह चौबीस पच्चीस, ठीक है ना, पंद्रह और चौबीस, ठीक है, एटी फाइव यहाँ से कितना हो जाएगा फाइव दस इलेवन, यानी eleven point zero five, eleven point zero five और यहाँ से टेन ऐड करेंगे तो twenty one point zero five आ जाएगा। तो यहाँ से twenty one point zero five आया सिग्मा। अब यहाँ से जेड स्टार निकाल लीजिए, जो कि यहाँ से twenty four minus twenty one point zero five आएगा, जो कि क्या आ जाएगा ninety five point two two point nine five आएगा, क्लियर। सॉरी यहाँ पर क्या होगा कि मल्टीपल यहाँ पर एट पॉइंट फाइव होगा, क्लियर। अब एट पॉइंट फाइव होगा तो यहाँ से देख सकते हैं एट पॉइंट फाइव होगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा मेरे पास थ्री पॉइंट वन फाइव, ठीक है। अब देख लेते हैं इसका कॉपर का। देखिए यहाँ से कॉपर का देखिए क्या होता है, जैसे कॉपर है ट्वेंटी नाइन होता है, ठीक है। अब कॉपर ट्वेंटी नाइन है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मेरे को पता या आपको भी पता अभी होना चाहिए, ठीक है। Three S two three P six three D ten four S one होता है, क्योंकि यह क्या है एक्सेप्शनली केस है। तो ये क्या हो गया एन हो गया, ए यहाँ तक एन माइनस वन हो गया, एन माइनस टू हो गया, एन माइनस थ्री हो गया। अब यहाँ से इसका सिग्मा निकालेंगे तो सिग्मा निकालिए कितना हो जाएगा इसका फोर एस जीरो हो जाएगा, तो zero into zero point three five plus यहाँ से कितना हो जाएगा एट एटीन हो जाएगा, तो eighteen into zero point eight five plus यहाँ से कितना हो जाएगा मेरे पास टेन। अब यहाँ से ये तो जीरो हो गया, प्लस इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा मेरे को, और चालीस के चार सिक्स पॉइंट और एट फाइव यहाँ से करेंगे जीरो थ्री से फिफ्टीन पॉइंट I think ये आएगा, देख सकते हैं एटी फाइव जीरो थ्री और ठीक है आठ पाँच तेरह चौदह, ठीक है पंद्रह। तो देखिए आप फिफ्टीन पॉइंट थ्री आया प्लस टेन तो ट्वेंटी फाइव पॉइंट थ्री आ गया सिग्मा। अब जेड स्टार यहाँ से निकाल लीजिए, Z twenty nine minus twenty point इस तरह से होके ट्वेंटी फाइव पॉइंट थ्री। अब यहाँ से इसका कितना वैल्यू हो जाएगा मेरे पास सेवन पॉइंट I think three point seven होगा, ठीक है, यही होगा। अब देखिए इस तरह से इसका कॉपर का भी निकाल दिया। अब देखिए एक्सेप्शनली क्या था, सिर्फ मतलब हीलियम था, बाकी सब तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में एक्सेप्शनली था, क्लियर। तो यहाँ तक मैंने पूरा एक एक करके देख लिया। अब कोई भी क्वेश्चन पूछे सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आना चाहिए। उसके बाद उधर का N N minus one, N minus two, zero point three five, zero point eight five, फिर वन, क्लियर है। I hope आप समझ गए होंगे। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट करिए, वहां से हम पूरा क्लियर कर देंगे, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तो जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।